हेलो बच्चा पार्टी, neet कैंडिडेट के लिए इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं हो सकती। आपका फॉर्म आ चुका है NTA की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके अब आपने अपने फॉर्म को भरना है, अपनी एप्लीकेशन फॉर्म, अपनी एप्लीकेशन प्रोसेस शुरू करनी है। बच्चों देखो, एग्जाम का स्ट्रेस तो है ही, लेकिन साथ ही एक और स्ट्रेस बन जाता है एप्लीकेशन फॉर्म को अच्छे से भरना, सारे डॉक्यूमेंट्स को अच्छे से जुटाना, क्योंकि लास्ट मोमेंट पे छोड़ोगे तो कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाएगी, या फिर आप हो सकता है अपना आपको जो अपना मन चाहा एग्जामिनेशन सेंटर है वो ना मिल पाए। तो आओ देखते हैं कौन कौन से आपको सर्टिफिकेट्स और दूसरी चीज़ें चाहिए neet फॉर्म के लिए, neet 2024 के लिए। तो बच्चों फटाफट से अपने Registration कर लो NTA की ऑफिशियल साइट से। आपको एप्लीकेशन नंबर इशू हो जाएगा, अपना एक पासवर्ड सेट कर लीजिएगा, पासवर्ड को कहीं पे लिख के रख लीजिएगा। फिर उसके बाद जब आप एप्लीकेशन फॉर्म भरने लगेंगे तो उसमें आपको काफ़ी डिटेल्स चाहिए होंगी, जैसे आपकी कुछ पर्सनल डिटेल्स जाएंगी, आप कौन से मीडियम में पेपर देंगे, कौन से शहर में पेपर देना चाहते हैं, ठीक है बच्चों, कुछ आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जैसे टेंथ का सर्टिफिकेट लगेगा, आपकी इमेजेस और कुछ और डॉक्यूमेंट्स भी चाहिए होंगे। तो देखिए कौन कौन से आपको चीज़ें चाहिए। एक तो आपको पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ चाहिए, ये ज़्यादा बनवा के रख लेना। सेम पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ तुम्हें आगे अपने एग्जामिनेशन हॉल में भी लेकर जाना है। पोस्ट कार्ड साइज फोटो चाहिए तुम्हें, सिग्नेचर चाहिए एक वाइट शीट के ऊपर ब्लैक या ब्लू पेन से, लेफ्ट और राइट हैंड के थंब प्रिंट्स, फिंगर प्रिंट्स चाहिए, अपने कैटेगरी सर्टिफिकेट्स, सिटीजनशिप सर्टिफिकेट अपना, ठीक है, अगर आपकी कोई डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट आपको चाहिए, एड्रेस प्रूफ, सारी चीज़ें अपने पास अभी से सेट कर लो। देखो आपकी जो फोटोग्राफ है वो कलर्ड भी हो सकती है, ब्लैक एंड वाइट भी हो सकती है। 80% फोटोग्राफ में आपका फेस दिखना चाहिए, इसका जो बैकग्राउंड है वो वाइट होना चाहिए। आपके जो फोटोग्राफ्स होंगी, सिग्नेचर होंगे, जो आपके फिंगरप्रिंट्स हैं, ये सारे के सारे जेपीजी फॉर्मेट में होने चाहिए और आगे दिए हुए हैं साइजेस 10 टू 200 केबी का साइज होना चाहिए आपके सिग्नेचर का भी और आपकी फोटोग्राफ्स का भी, 10 टू 200 में। फिर बच्चा पार्टी जितने भी आपके स्कैंड सर्टिफिकेट्स हैं वो पीडीएफ फॉर्मेट में होने चाहिए। जो भी सर्टिफिकेट्स आपके होंगे, जितने भी सर्टिफिकेट्स हैं उनका आपका देखिए, अच्छा स्कैंड सिग्नेचर का साइज जो है वो 4 टू 30 के बी होना चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद बच्चा जितने भी आपके आ, ये है आ, आपके सर्टिफिकेट्स हैं वो 50 केबी टू 300 केबी साइज में आप करवा लो। ये इसका एक इसका फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो और ये चीजें आप प्रिपेयर करनी शुरू कर दो, रेडी करनी शुरू कर दो। क्लास टेंथ का पास सर्टिफिकेट चाहिए आपको और बाकी कुछ और सर्टिफिकेट जैसे अपना एड्रेस प्रूफ जिसमें आपका आधार चलेगा। मेक श्योर आपके फोटोग्राफ और सिग्नेचर और थंब प्रिंट्स वाली जो फोटोज हैं वो बिल्कुल क्लियर हों, ब्लर्ड ना हो बच्चों। फिर नेक्स्ट ये सारे जब आप डॉक्यूमेंट्स भर दोगे, स्टेप टू कंप्लीट कर लोगे, तो स्टेप थ्री में आप पेमेंट करोगे फी की और आपका कंफर्मेशन पेज आ जाएगा, उसको डाउनलोड करके सेव करके रख लेना। फिर बच्चों ये देखो इस तरीके से अगर आप इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन वाला सर्टिफिकेट कुछ ऐसा नज़र आएगा, आपका ओबीसी या नॉन क्रीमी लेयर का सर्टिफिकेट कुछ ऐसा नज़र आएगा, शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब वाला सर्टिफिकेट कुछ ऐसा है और डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट कुछ ऐसा नज़र आएगा। अगर आपको स्क्राइब चाहिए, यानी कि आप चाहते हैं आप अपना पेपर खुद नहीं लिख पाएंगे, तो आपको ये वाला सर्टिफिकेट चाहिए होगा। इसके साथ साथ अगर आप ड्रॉपर हैं तो आपको एक गैप सर्टिफिकेट भी चाहिए, सर्टिफिकेट भी चाहिए, ये भी आप बनवा लेना, ड्यूली अटेस्टेड सर्टिफिकेट चाहिए होगा बच्चा पार्टी। तो अब बिना घबराए लास्ट मोमेंट में, लास्ट मोमेंट पे जल्दबाजियां ना पड़ें, लास्ट मोमेंट में गड़बड़ ना हो, इसलिए अपने सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स इकट्ठे करना शुरू कर दो, जल्द से जल्द अपना फॉर्म भर दो ताकि तुम्हारे मनपसंद सिटी में तुम्हें अपना सेंटर मिल जाए। तैयारी अपनी फुल जोर शोर से रखो, पूरी ईमानदारी से रखो और हम सब आपके साथ हैं ही। Thank you so much.